कहानी की शुरुआत में हम हमारी फीमेल लीड शाओये नियन को देखते हैं, जो हमारे मेल लीड शेन टिंगबाई से अपनी शादी रजिस्टर करवाती है और सोचती है कि किसी से शादी करना इतना मुश्किल भी नहीं जितना उसने सोचा था। थोड़ी ही देर में उसके पास उसकी दोस्त का कॉल आता है और वो उससे चिल्लाने लगती है कि मैंने तुम्हारे लिए ब्लाइंड डेट की तैयारी की थी, तुम कहाँ रह गई? जिस पर शाओये नियन कहती है, मैंने शादी कर ली। उसकी दोस्त उसे बताती है कि ब्लाइंड डेट वाला लड़का तो अभी भी रेस्टोरेंट में है, तो फिर उसने शादी किससे की? और ये सुनकर शाओये नियन हैरान रह जाती है। शाओये नियन वहां से शर्मिंदा होकर चली जाती है और सोचती है, ये मैंने किससे शादी कर ली? शाओये नियन के जाने के बाद वहां शेन टिंगबाई का असिस्टेंट आता है और जब वो शेन टिंगबाई से घर चलने के लिए कहता है तो शेन टिंगबाई अपने असिस्टेंट को कहता है, मम्मी को बता देना मुझे उनकी बहू मिल गई है। और ये सुनकर शेन टिंगबाई का असिस्टेंट हैरान रह जाता है। अगले सीन में हम देखते हैं शाओये नियन नौकरी के लिए शेन कंपनी के ऑफिस में जाती है, जहां बहुत सारे लोग लिफ्ट के बाहर लिफ्ट के आने का इंतजार कर रहे होते हैं। तभी एक लिफ्ट नीचे आती है और शाओये नियन वहां भागकर जाती है और सबको अपने पास बुलाती है, जिस पर वहां एक लड़की उसे बताती है कि ये लिफ्ट सी ई ओ की है और कोई भी इसे इस्तेमाल नहीं कर सकता। ये सुनकर शाओये नियन भागकर वापस सभी लोगों के साथ खड़ी हो जाती है। तभी वहां शेन टिंगबाई आता है और सभी लोग उसे रिस्पेक्टफुली हेलो कहते हैं, लेकिन शाओये नियन उसे देखकर हैरान रह जाती है जब उसे समझ आता है कि उसने जल्दी में जिसे शादी की थी वो और कोई नहीं बल्कि शेन कंपनी का सी ई ओ है। शेन टिंगबाई शाओये नियन का हाथ पकड़कर उसे अपने साथ ले जाता है और सभी लोग सोच में पड़ जाते हैं कि सी ई ओ और शाओये नियन के बीच में क्या रिश्ता है। वानी शाओये नियन को अपने साथ शन कंपनी के उन्नीसवें फ्लोर पर ले जाती है और कहती है, तुम्हारा काम इस फ्लोर को पूरी तरह से साफ रखना है और यहाँ पर सबका काम तुम्हें ही करना होगा। थोड़ी देर में वहाँ पर काम कर रहे कर्मचारी एक एक करके शाओये नियन को काम देने लगते हैं और जब शाओये नियन कुछ फाइलें और कॉफ़ी का कप लेकर जा रही होती है तभी दूसरी तरफ से शेन टिंगबाई आता है और शेन टिंगबाई को देखकर वानी शाओये नियन को धक्का देती है, जिस वजह से कॉफ़ी गिर जाती है और शाओये नियन के सारे कपड़े खराब हो जाते हैं। वानी शेन टिंगबाई को कहती है, ये कंपनी की नई वर्कर है और मुझे लगता है ये बहुत मुसीबत करने वाली है। वहीं दूसरी तरफ एक कर्मचारी डरते हुए दूसरे कर्मचारी से कहती है, पता नहीं अब शाओये नियन के साथ क्या होगा, क्योंकि सी ई ओ शेन टिंगबाई को ऐसे लोग बिल्कुल नहीं पसंद जो चीज़ें खराब करें। वानी शाओये नियन को चिल्लाने लगती है और सबके सामने उसकी इंसल्ट करती है। शाओये नियन जब वानी को कहती है कि तुमने मुझे धक्का दिया था इसलिए ये सब हुआ, तो वानी शेन टिंगबाई के पास जाकर कहती है, ये मेरी कजिन शाओये नियन है और इसकी फैमिली में पैसे की समस्या चल रही है और जब इन्हें पता चला कि मैं शेन कंपनी में काम करती हूँ तो ये मेरे पास रोते हुए नौकरी की मदद मांगने आई थी। वानी शेन टिंगबाई के सामने क्यूट बनने का नाटक करते हुए शेन टिंगबाई से शाओये नियन की गलती के लिए माफ़ी मांगने लगती है। शेन टिंगबाई वानी की बातों पर ध्यान नहीं देता और अपना जैकेट उतारकर शाओये नियन को पहनाता है और ये देखकर सभी कर्मचारी और वानी शौक में आ जाते हैं। वानी शेन टिंगबाई से कहती है, आपको तो शाओये नियन को चिल्लाना चाहिए, लेकिन आप उसकी मदद क्यों कर रहे हैं? जिस पर शाओये नियन उसे चुप रहने के लिए कहती है और शेन टिंगबाई से कहती है, मैं आपको आपके कपड़े वॉश करके वापस दे दूंगी। थोड़ी देर में कुछ कर्मचारी आकर शाओये नियन के हाथ से सारी फाइलें ले लेते हैं और शेन टिंगबाई शाओये नियन को उसके साथ जाने के लिए कहता है। शाओये नियन बिना कोई सवाल किए शेन टिंगबाई के पीछे चली जाती है। ऑफिस में शाओये नियन शेन टिंगबाई को चिल्लाने लगती है और कहती है, तुम मुझे कुछ बोलो उसके पहले मेरी बात सुनो। तुम्हें पता भी है मैंने सुबह से कितने कप कॉफ़ी बनाई हैं और कितने सारे पेपर की कॉपी की हैं। शेन टिंगबाई कहता है, तुमने मुझे बताया क्यों नहीं तुम क्लीनर का काम करने आई हो? जिस पर शाओये नियन कहती है, मेरी क्वालिफिकेशन आपकी कंपनी की क्लीनर बनने की भी नहीं है और इसलिए मैंने कुछ नहीं बोला। जिस पर शेन टिंगबाई अपने असिस्टेंट को कहता है, आज से शाओये नियन मेरी पर्सनल क्लीनर है। शेन टिंगबाई का असिस्टेंट हाँ कहकर वहां से चला जाता है। शेन टिंगबाई के असिस्टेंट के जाने के बाद शाओये नियन शेन टिंगबाई के करीब आकर कहती है, क्या तुम मुझे पसंद करते हो? जिस पर शेन टिंगबाई कहता है, क्यों, तुम्हें अभी तक पता नहीं चला? जिस पर शाओये नियन कहती है, क्या मैं इतनी खूबसूरत हूँ कि तुमको एक बार में मुझसे प्यार हो गया? जिस पर शेन टिंगबाई कहता है, शादी वाले दिन हम पहली बार नहीं मिले थे, हम पहले भी मिल चुके हैं। शेन टिंगबाई की बात सुनकर शाओये नियन हैरान रह जाती है। अगले सीन में हम शेन टिंगबाई की दादी मैडम शेन को देखते हैं जो शेन टिंगबाई से कहती हैं, आज मेरा सत्तवां जन्मदिन है और मैं चाहती हूँ तुम मुझे एक गिफ्ट दो। मैडम शेन कहती हैं, मैं एक बहुत प्यारी लड़की से मिली हूँ और मैं चाहती हूँ तुम उस लड़की से शादी कर लो। जिस पर शेन टिंगबाई कहता है, मैंने आपकी बहू ढूंढ ली है और वो बहुत अच्छी है और उसका नाम नियन है। मैडम शेन कहती हैं, अगर वो अच्छी है तो उसे मेरे पास लेकर आओ, मैं उससे मिलना चाहती हूँ। शेन टिंगबाई कहता है, मुझे भरोसा नहीं है, आप जिस लड़की की बात कर रही हैं वो सिर्फ पैसे के लिए आपसे मिली होगी और वो आपको बेवकूफ़ बना रही है। मैडम शेन कहती हैं, शाओये बहुत ही अच्छी और प्यारी लड़की है, तुम उसके बारे में गलत सोच रहे हो। अगले सीन में हम शाओये नियन को शेन फैमिली के घर के बाहर खड़ा देखते हैं, जहां उसके हाथ में एक बैग में बहुत सारी गाजर होती है। वो सोचती है, दादी यहाँ रहती हैं। और तभी हम एक फ्लैशबैक में देखते हैं कैसे जब एक बार मैडम शेन एक सुपरमार्केट में गाजर लेने गई थीं और उनको कोई गाजर नहीं मिली थी, और फिर बाद में जब वो सुपरमार्केट के बाहर खड़ी थीं तो अनजाने में वो डस्टबिन के पास खड़ी हो गई थीं और दूर से शाओये नियान उन्हें देखकर सोच रही थी कि उन्हें खाने के लिए कुछ नहीं मिला, उन्हें भूख लगी होगी। असल में शाओये नियन मैडम शेन को एक गरीब औरत समझ लेती है और उन्हें खाना खिलाने ले जाती है और वहां उनसे वादा करती है कि वो उन्हें एक बहुत अच्छा गिफ्ट देगी।
तभी हम वापस प्रेजेंट में आते हैं जहां शाओये नियन का एक्स बॉयफ्रेंड अपनी नई गर्लफ्रेंड के साथ एक कार में आता है और शाओये नियन को देखकर उसका मजाक बनाता है। ये शंघाई और उसकी गर्लफ्रेंड दोनों ही शाओये नियन की बहुत ज़्यादा बेइज्जती करते हैं और ये शंघाई की गर्लफ्रेंड शाओये नियन को बताती है कि ये शेन फैमिली का घर है और ये सुनकर शाओये नियन हैरान रह जाती है और सोचती है, मैंने जिसे गरीब समझा था वो मैडम शेन थी। मैं वहाँ शेन फैमिली का वर्कर आता है और ये शंघाई को वहाँ से जाने के लिए कहता है। ये शंघाई और उसकी गर्लफ्रेंड उस वर्कर को कार में गिफ्ट दिखाते हुए कहते हैं कि हम मैडम शेन से मिलने आए हैं और उनके लिए बहुत खास गिफ्ट भी लेकर आए हैं, जिस पर वर्कर कहता है कि मैडम शेन ने किसी से भी मिलने के लिए मना किया है और आप लोग यहाँ से जा सकते हो। वो वर्कर शाओये नियन को पूछता है, क्या आपका नाम शाओये है? जिस पर शाओये नियन हाँ कहती है और वो वर्कर उसे अंदर आने के लिए कहता है। ये शंघाई जब वर्कर से पूछता है कि आप शाओये नियन को लेके जा रहे हो तो वर्कर बताता है कि मैडम शेन ने स्पेशली मुझे शाओये नियन को लाने के लिए बाहर भेजा था। शाओये नियन खुशी से अंदर जाते हुए ये शंघाई को चिढ़ाती है। शाओये नियन जब मैडम शेन से मिलती है तो वो कहती है, आप उस दिन गाजर ढूंढ रही थी और इसलिए मैं आपके लिए ये लेकर आई हूँ, मुझे माफ़ करना, मुझे लगा था आप एक गरीब लेडी हो और इसलिए मैंने गाजर खरीदने के पहले कुछ सोचा नहीं। जिस पर मैडम शेन कहती है, तुम्हें फिक्र की ज़रूरत नहीं है। मैडम शेन और शाओये नियन कुछ देर बात करते हैं और फिर मैडम शेन शाओये नियन से कहती है, मैंने भी तुम्हारे लिए गिफ्ट लाया है। मैडम शेन ताली बजाकर अपने वर्कर्स को इशारा करती है और उसके वर्कर्स बहुत सारे महंगे कपड़े, जूते और ज्वेलरी लेकर आते हैं। शाओये नियन वो सारी चीज़ें देखकर हैरान रह जाती है। मैडम शेन बार बार शाओये नियन को गिफ्ट लेने के लिए कहती हैं, लेकिन शाओये नियन उन्हें मना करती है और कहती है, ये सब बहुत महंगा है और मैं ये नहीं ले सकती। जिस पर मैडम शेन कहती हैं, ठीक है, मैं तुम्हें टू ऑप्शन दे रही हूँ, या तो तुम कोई गिफ्ट लो या फिर तुम मेरे पोते से शादी करो। शाओये नियन मैडम शेन की बात सुनकर हैरान रह जाती है और सभी गिफ्ट्स को देखने लगती है। शाओये नियन को थोड़ी ही देर में एक रिंग दिखती है और वो सोचती है, ये शायद सिल्वर की है और ये सबसे सस्ती चीज़ है यहाँ पर। शाओये नियन मैडम शेन की बात रखने के लिए वो रिंग लेती है। मैडम शेन अपने वर्कर को कहती हैं, तुम शाओये नियन को पार्टी की तरफ लेके जाओ। और शाओये नियन के जाने के बाद एक दूसरा वर्कर आकर मैडम शेन से कहता है, मैडम शेन, आपकी रिंग मिसिंग है और वो शायद चोरी हो गई है, क्या मैं पुलिस को बुलाऊं? जिस पर मैडम शेन कहती हैं, वो रिंग चोरी नहीं हुई है, वो मेरी बहू के पास है। अगले सीन में हम वानी को देखते हैं, जिसे कुछ लड़कियां कहती हैं, आप शेन टिंगबाई के करीब हो, क्या आप दोनों रिलेशनशिप में हो और अपने पेरेंट्स को मिलाने वाले हो? जिस पर वानी कहती है, अभी हमें कोई जल्दी नहीं है और वैसे भी मैडम शेन और मैं बहुत करीब हैं और वो मुझे पसंद भी करती हैं। और ये सुनकर सभी वानी को मिसेस शेन बुलाने लगते हैं और वानी शर्मा जाती है। तभी वहां पर शाओये नियन आती है और उसे देखकर एक लड़की कहती है, शाओये नियन, तुम्हारे लिए बेहतर होगा तुम शेन टिंगबाई से दूर रहो, क्योंकि जल्द ही वानी और शेन टिंगबाई की शादी होने वाली है।
और फिर वानी मिसेस शेन बन जाएगी। वो लड़कियां शाओये नियन का मजाक बनाने लगती हैं और वानी शाओये नियन से कहती है, मुझे पता है तुम्हें शेन टिंगबाई पसंद है, लेकिन तुम एक काम वाली हो और वो सी ई ओ, तुम दोनों एक दूसरे के लिए ठीक नहीं हो। वही दूसरी तरफ हम दोनों एक दूसरे के लिए परफेक्ट मैच हैं और वैसे भी कल मैडम शेन की पार्टी में हम दोनों ने अपने पेरेंट्स को भी एक दूसरे से मिलवाया था। ये सुनकर शाओये नियन कहती है, लेकिन तुम तो कल पार्टी में थी ही नहीं, तो फिर तुम कैसे शेन टिंगबाई के पेरेंट्स से मिली? वहां पर कोई भी शाओये नियन की बात का विश्वास नहीं करता और उसका मजाक बनाने लगता है। एक लड़की शाओये नियन से कहती है, जिस दिन वानी की शादी शेन टिंगबाई से होगी उस दिन मैं सबसे पहले तुम्हें जॉब से निकाल दूंगी। जिस पर शाओये नियन कहती है, ओके, मैं उस दिन का इंतज़ार करती हूँ। थोड़ी ही देर में वानी अपनी रिंग शो ऑफ करती है। ये रिंग बिल्कुल शन फैमिली की खास रिंग जैसी है, जिस वजह से वहाँ सारी लड़कियों को लगता है कि वो असली रिंग है। शाओये नियन वानी के पास वो रिंग देखकर हैरान रह जाती है और कहती है, मेरे पास भी ऐसी रिंग है। और फिर शाओये नियन वो रिंग दिखाती है जो कल उसे मैडम शेन ने दी थी। वहाँ पर कोई भी लड़की शाओये नियन की बात का विश्वास नहीं करती और कहती है, तुमने ज़रूर टीवी पर देखकर नकली रिंग बनवाई है, क्योंकि ये संभव नहीं है कि मैडम शेन तुम्हें रिंग दे। तभी एक लड़की कहती है, वैसे भी मैंने टीवी पर देखा था कि शेन फैमिली की ओरिजिनल रिंग पर शेन लिखा है। शाओये नियन अपनी रिंग पर शेन लिखा दिखाती है, लेकिन फिर भी कोई उसका विश्वास नहीं करता। और जब एक लड़की वानी को उसकी रिंग दिखाने के लिए कहती है तो वो हिचकिचाते हुए अपनी रिंग दिखाती है जिस पर कुछ नहीं लिखा होता, और फिर भी वो लड़कियां वानी की तरफदारी करते हुए शाओये नियन को गलत कहती हैं। वहीं दूसरी तरफ हम मैडम शेन को देखते हैं जो शेन कंपनी की बिल्डिंग में एंटर होती हैं। अगले सीन में हम वानी को देखते हैं जो बार बार शाओये नियन को इंसल्ट करती है और उसको बुरी बातें कहती है और सबके सामने उस पर फ्रॉड का इल्ज़ाम लगाती है। थोड़ी ही देर में वहां शेन टिंगबाई आता है और शाओये नियन की तरफदारी करने लगता है। एक लड़की शाओये नियन को गलत बातें बोलती है और शेन टिंगबाई को कहती है कि शाओये नियन एक फ्रॉड है और आप उसको जॉब से निकाल दो, जिस पर शेन टिंगबाई कहता है, तुम्हारे पास इस बात का क्या सबूत है? तो वो कहती है, मुझे पता है यही सच है और अगर ये झूठ निकला तो मैं अपना जॉब छोड़ दूंगी। जब शेन टिंगबाई प्रूव करता है कि शाओये नियन फ्रॉड नहीं है तो उसे जॉब छोड़ना पड़ता है और वो गुस्से में वानी की रिंग दिखाते हुए कहती है, आप मेरी बात नहीं मान रहे, लेकिन सच ये है कि शाओये नियन झूठ बोल रही है और वैसे भी मैडम शेन ने वानी को आपकी फैमिली रिंग भी दी है। रिंग देखकर शेन टिंगबाई को लगता है वानी वही लड़की है जिसके बारे में कल उसकी दादी बात कर रही थी। वानी इस मौके का फ़ायदा उठाती है और कहती है, हाँ मैं वही हूँ और मैडम शेन ने कल मुझे ये रिंग दी थी।
वानी की बात सुनकर शाओये नियन कहती है, तुम झूठ बोल रही हो, और अपनी रिंग दिखाते हुए कहती है, ये असली रिंग है। कुछ देर बहस करने के बाद शाओये नियन वानी को कहती है, हम मैडम शेन से जाकर पूछ लेते हैं कौन सी रिंग असली है। लेकिन वानी घबरा जाती है और किसी तरह बात टालने की कोशिश करती है, लेकिन तभी अचानक से वहां पर मैडम शेन आ जाती हैं और पूछती हैं, कौन मुझसे मिलना चाहता था? लेकिन मैडम शेन को किसी ने नहीं देखा होता और इसलिए वानी भी उन्हें नहीं पहचानती। मैडम शेन जब वानी से पूछती हैं, तुम्हें ये रिंग किसने दी है, तो वानी गुस्से में कहती है, तुम होती कौन हो मुझसे ये सवाल पूछने वाली। वानी को लगता है ये औरत कोई नॉर्मल काम करने वाली है और ये देखकर शेन टिंगबाई हैरान रह जाता है और जब वानी से पूछता है, क्या तुम इन्हें नहीं जानती, तो वानी कहती है, नहीं, क्योंकि मैं आपकी पर्सनल सेक्रेटरी हूँ, बहुत लोग मेरे करीब आते हैं ताकि वो तुम्हें जान सकें। शेन टिंगबाई वानी की बातों को इग्नोर करता है और मैडम शेन से कहता है, मुझे पता है आपको वानी पसंद है, लेकिन मुझे शाओये नियन पसंद है, क्या आप मेरे लिए शाओये नियन को एक मौका देंगी? मैडम शेन शेन टिंगबाई की बात पर हंसते हुए कहती हैं, वानी कौन है, मैं किसी वानी को नहीं जानती। और शाओये नियन की तरफ इशारा करते हुए कहती हैं, यही वो लड़की है जो मुझे पसंद है। मैडम शेन शाओये नियन से कहती हैं, मुझे नहीं पता था शेन टिंगबाई और तुम एक दूसरे को पहले से जानते हो और मुझे ये जानकर बहुत खुशी हुई। अब अगर तुम एक दूसरे को जानते हो तो क्यों ना तुम दोनों एक दूसरे से शादी कर लो। शाओये नियन बताती है कि हम दोनों ने पहले ही अपनी शादी रजिस्टर कर ली थी। मैडम शेन ये सुनकर बहुत खुश होती हैं। शाओये नियन जब मैडम शेन को उनकी फैमिली रिंग वापस देने लगती है तो मैडम शेन वो लेने से मना कर देती हैं और शेन टिंगबाई शाओये नियन के हाथ में वापस रिंग पहनाता है। अगले सीन में हम देखते हैं शाओये नियन और शेन टिंगबाई साथ में एक रेस्टोरेंट में जाते हैं, जहां शेन टिंगबाई शाओये नियन से कहता है, तुम मुझे खाना खिलाने वाली थी, क्यों ना आज तुम मुझे ट्रीट दो। ये सुनकर शाओये नियन घबरा जाती है और जब वो मेन्यू देखने जाती है तो उसे पता चलता है कि ये रेस्टोरेंट कितना महंगा है और उसे समझ नहीं आता वो क्या करे। वहीं दूसरी ओर शेन टिंगबाई के कुछ वर्कर्स उसे देखकर हेलो कहते हैं, लेकिन शेन टिंगबाई उन्हें इशारा करके चुप रहने के लिए कहता है और शाओये नियन की तरफ मुस्कुराते हुए जाता है। शाओये नियन कोशिश करती है कि वो किसी तरह शेन टिंगबाई को मना ले यहाँ से जाने के लिए, लेकिन शेन टिंगबाई उसकी बात नहीं मानता और वहाँ से जाने के लिए मना कर देता है। शाओये नियन परेशान होती है कि अब वो यहाँ पर पैसे कैसे देगी, यहाँ पर सब कुछ इतना महंगा है। शेन टिंगबाई शाओये नियन को ऐसे परेशान होते हुए देखकर हंसता है। थोड़ी देर बाद जब वो लोग खाना ऑर्डर करते हैं तो शाओये नियन कुछ ऑर्डर नहीं करती और कहती है, मेरा पेट भरा है। शेन टिंगबाई उससे कहता है, तुम्हें फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आज मैं खाना खिला रहा हूँ। और ये सुनकर शाओये नियन खाना खाने के लिए हाँ कर देती है। शाओये नियन कहती है, क्या आप श्योर हैं यहाँ खाना खाने के लिए, क्योंकि यहाँ पर खाना बहुत महंगा है। जिस पर शेन टिंगबाई मुस्कुराते हुए कहता है, तुम फिक्र मत करो। अगले सीन में हम देखते हैं शेन टिंगबाई शाओये नियन को कहता है, तुम खाना खाओ, मैं अभी आता हूँ। शेन टिंगबाई के जाने के कुछ देर बाद वहाँ शाओये नियन की एक पुरानी क्लासमेट आती है और शाओये नियन का मजाक बनाने लगती है। शाओये नियन की क्लासमेट का बॉयफ्रेंड जैसे ही शाओये नियन को गलत बातें बोलने लगता है, शेन टिंगबाई वहाँ आता है और उसे मारने लगता है और फिर शाओये नियन के साथ एक फ़ोटो लेकर उसके सोशल मीडिया पर डाल देता है, जिस वजह से बहुत सारे लोग शाओये नियन को मैसेज करने लगते हैं। शाओये नियन की क्लासमेट का बॉयफ्रेंड शेन टिंगबाई को धमकी देते हुए कहता है, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, तुम मुझे नहीं जानते। वो रेस्टोरेंट के गार्ड्स को आवाज़ देकर बुलाता है और उन्हें शेन टिंगबाई को वहां से निकालने के लिए कहता है, लेकिन रेस्टोरेंट के गार्ड्स उसी को वहां से निकालने लगते हैं और शेन टिंगबाई के इशारा करने पर शाओये नियन की क्लासमेट को भी थप्पड़ मारते हैं। शाओये नियन जाकर अपनी क्लासमेट को चिल्लाने लगती है और उससे बताती है कि वो गलत है। शेन टिंगबाई शाओये नियन को ऐसे गुस्से में देखकर मुस्कुराने लगता है। अगले दिन हम देखते हैं शेन टिंगबाई और शाओये नियन एक रेस्टोरेंट में जाते हैं। शाओये नियन शेन टिंगबाई को बताती है कि आज उसके कॉलेज बैच का रियूनियन है और यहाँ उसका एक्स बॉयफ्रेंड ये शंघाई उसकी गर्लफ्रेंड फेई फेई के साथ आया है। शाओये नियन शेन टिंगबाई से पूछती है, क्या तुम मुझे छोड़ के चले जाओगे? जिस पर वो कहता है, ऐसा नहीं होगा। तभी हम एक फ्लैशबैक में देखते हैं शाओये नियन जब छोटी थी तो वो शेन टिंगबाई से मिली थी और तब शेन टिंगबाई बहुत मोटा था और वहां पर बच्चे शेन टिंगबाई को परेशान कर रहे थे। शाओये नियन शेन टिंगबाई से दस वोन मांगती है और कहती है, तुम डरना मत, मैं तुम्हें बचा लूंगी। जब दूसरे बच्चे शेन टिंगबाई को परेशान करने आते हैं तो शाओये नियन उन्हें चिढ़ाती है और सभी बच्चे शाओये नियन को देखकर वहां से चले जाते हैं। हम वापस प्रेजेंट में आते हैं और शाओये नियन की एक दूसरी क्लासमेट आकर शाओये नियन की बेइज्जती करती है और कहती है, तुम्हारा एक्स बॉयफ्रेंड ये शंघाई अपनी गर्लफ्रेंड फेई फेई के लिए बहुत महंगे गिफ्ट लाया है और रियूनियन में जाकर तुम्हारी सिर्फ बेइज्जती होगी। ये सुनकर शेन टिंगबाई शाओये नियन को कहता है, तुम अंदर जाओ, मैं कुछ देर में आता हूँ। और जब शाओये नियन अंदर जाती है तो देखती है कि अंदर ये शंघाई, फेई फेई और उसके दो और क्लासमेट्स की स्पेशल टेबल लगी होती है और बाकी लोग अलग टेबल पर बैठे होते हैं। ये शंघाई और फेई फेई मिलकर बाकी क्लासमेट्स और शाओये नियन की बेइज्जती करते हैं और कहते हैं, तुम लोग बहुत गरीब हो और तुम लोगों की क्या इज्जत है। जिस पर शाओये नियन उन्हें जवाब देती है और बाकी क्लासमेट्स भी उसकी तरफदारी करते हैं। फेई फेई अपने कपड़े और ज्वेलरी का दिखावा करते हुए कहती है, मैं तुम लोगों से दूर रहना पसंद करती हूँ और वैसे भी मेरे कपड़े ब्रांडेड हैं और बहुत एक्सपेंसिव हैं, तुम जैसे लोगों के हाथ लगने से मेरे कपड़े खराब हो जाएंगे। शाओये नियन गुस्से में फेफी के कपड़े का टैग देखने जाती है और जब उस पर मेड इन चाइना लिखा देखती है तो फेफी का मजाक बनाना लगती है। थोड़ी ही देर में वहाँ एक लड़की आती है और उसके हाथ में वो गिफ्ट होता है जो ये शंघाई और फेफी के लिए लाया है।
ये शंघाई फेफी को वो ब्रेसलेट देता है और बताता है कि ये शन फैमिली का ब्रेसलेट है और उसने ये थोड़े समय पहले एक ऑक्शन से खरीदा है। ये शंघाई बार बार उस ब्रेसलेट की तारीफ करता है और फिर फेफी को पहनाते हुए कहता है, ये आज से मेरी होने वाली पत्नी का है। फेफी और ये शंघाई मिलकर फिर से शाओये नियन की बेइज्जती करने लगते हैं और उससे गलत बातें बोलते हैं। फेफी अपना ब्रेसलेट दिखाते हुए कहती है, तुम कभी ऐसी चीज़ें नहीं ले पाओगी। थोड़ी ही देर में शेन टिंगबाई वहां पर एक बहुत ही महंगा ब्रेसलेट लेकर आता है और शाओये नियन को पहनाता है और वहां पर सभी लोग उस ब्रेसलेट को देखकर रह जाते हैं। फेफेई कहती है, ये पक्का नकली है। शाओये नियन एक क्लासमेट कहती है, ये ब्रेसलेट फेफी के हाथ वाले ब्रेसलेट से दस गुना ज़्यादा महंगा है। ये शंघाई कहता है, ये नहीं हो सकता, मैं शन फैमिली को जानता हूँ और ये ब्रेसलेट उनका फैमिली ब्रेसलेट है और वो कभी ऐसा नहीं बेच सकते। ये शंघाई शन टिंगबाई से पूछता है, ये तुम्हारे पास कैसे आया, क्या तुमने ये चोरी किया है? ये शंघाई शन टिंगबाई और शाओये नियन को चिढ़ाने लगता है और तभी शन टिंगबाई का असिस्टेंट कुछ बॉडीगार्ड के साथ वहां आता है और कहता है, मिस्टर शेन चलो आपकी कार तैयार है, मैं आपको और आपकी वाइफ को वापस घर छोड़ देता हूँ। शेन टिंगबाई ये शंघाई से कहता है, तुमने अभी कुछ देर पहले कहा था तुम शेन कंपनी के साथ ज्वेलरी डील करते हो और आज से तुम्हारे और शेन कंपनी की सारी डील कैंसिल है। शेन टिंगबाई ये कहकर शाओये नियन को अपने साथ वहां से ले जाकर चला जाता है और ये शंघाई वहां पर हैरान रह जाता है। रेस्टोरेंट से बाहर निकल के शाओये नियन बहुत खुश होती है और शेन टिंगबाई से कहती है, अंदर तुमने इस तरह ये शंघाई को जवाब दिया, वो बहुत कूल था। शेन टिंगबाई शाओये नियन को इस तरह खुश देखकर मुस्कुराता है और उसे बहुत अच्छा लगता है। अगले सीन में हम शाओये नियन को मैडम शेन के साथ देखते हैं, जहां शाओये नियन मैडम शेन को कहती है, आपको ये रेस्टोरेंट बहुत अच्छा लगेगा। वो दोनों कुछ देर बात करते हैं और तभी वहां पर ये शंघाई और फेफेई आते हैं और फिर से शाओये नियन को बुरा कहने लगते हैं। फेफेई शाओये नियन से कहती है, मुझे और ये शंघाई को कल एक पार्टी का इनविटेशन मिला है और वो साउथ प्रोविजन कंपनी का है। तुम्हें शायद पता नहीं होगा लेकिन पूरे चाइना में साउथ प्रोविजन कंपनी सबसे अमीर है। शाओये नियन जब उन्हें चुप होके वहां से जाने के लिए कहती है तो फेफेई उससे कहती है, अगर तुम्हें हिम्मत है तो तुम पार्टी में आकर दिखाओ। शाओये नियन सोचती है शायद south provision company Shen company से बड़ी है और मैं नहीं चाहती मेरी वजह से शेन फैमिली का नुकसान हो और इसलिए मेरा वहां नहीं जाना सही होगा। जब फाईफाई वापस शाओये नियन की बेइज्जती करती है और उससे पार्टी का कहती है तो शाओये नियन पार्टी में आने के लिए मना कर देती है, लेकिन मैडम शेन कहती है तो शाओये नियन कल पार्टी में ज़रूर जाएगी। अगले दिन जब शाओये नियन पार्टी में जाती है तो वहाँ डोनट्स देखकर वो डोनट्स खाते हुए साइड में हो जाती है। वहीं दूसरी तरफ फेफेई और ये शंघाई रोमांटिकली एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं और तभी शेन टिंगबाई वहां आती है और शेन टिंगबाई को देखकर ये शंघाई को बहुत गुस्सा आता है और वो शेन टिंगबाई को चिल्लाने लगता है। शेन टिंगबाई ये शंघाई को जोर से मार के गिरा देता है।
सभी लोग जब शेन टिंगबाई की तरफदारी करते हैं तो ये शंघाई को कुछ समझ नहीं आता। वो जोर जोर से चिल्लाते हुए सबको कहता है कि ये आदमी शेन कंपनी का सी ई ओ होने का नाटक कर रहा है, आप लोग इसकी साइड क्यों ले रहे हो। एक आदमी ये शंघाई को बताता है कि ये और कोई नहीं शेन कंपनी का सी ई ओ है और सदर्न ग्रुप की प्रेसिडेंट इसकी दादी है। ये सुनकर ये शंघाई शॉक में आ जाता है और पूछता है, तुमने मुझे क्यों बुलाया यहाँ पर? शेन टिंगबाई बताता है कि मैंने तुम्हें पार्टी में इसलिए बुलाया ताकि मैं सबके सामने तुम्हें बता सकूं कि अब तुम्हारे और शेन कंपनी के बीच कोई डील नहीं है और ना ही फ्यूचर में कोई डील होगी। थोड़ी देर में जब शेन टिंगबाई का ध्यान डोनट से हटता है तो वो शेन टिंगबाई को ये शंघाई से लड़ाई करते देखती है। शाओयेनियन भाग के शेन टिंगबाई के पास आती है और उससे डटने लगती है और फिर उसका हाथ पकड़ के उसे पार्टी से ले जाती है। शाओयेनियन एक जगह रुककर शेन टिंगबाई को कहती है, ये सदर्न कंपनी की पार्टी है और अगर कंपनी की प्रेसिडेंट को पता चला तुम यहाँ लड़ाई कर रहे थे तो तुम मुसीबत में आ जाओगे। शेन टिंगबाई शाओयेनियन को बताता है कि सदर्न कंपनी का प्रेसिडेंट कोई और नहीं बल्कि उसकी दादी मैडम शेन है। ये सुनकर शाओयेनियन हैरान रह जाती है। अगले सीन में हम वानी को देखते हैं जो शाओयेनियन को एक फाइल शेन टिंगबाई को देने के लिए कहती है। असल में वानी जानकर के शाओयेनियन को गलत फाइल देती है। थोड़ी देर बाद जब शेन टिंगबाई वानी को बुलाते हैं और पूछते हैं, क्या तुमने शाओयेनियन को ये फाइल देने के लिए कहा था? तो वानी कहती है, हाँ। क्या शाओयेनियन ने फिर से कोई गड़बड़ की? शेन टिंगबाई कहते हैं, उसने कोई गड़बड़ नहीं की, लेकिन तुम उससे काम क्यों करवा रही हो? जिस पर वानी कहती है, शाओयेनियन वैसे भी कुछ नहीं करती, बस पूरे दिन ऑफिस में इधर उधर घूमती है, इसलिए मैंने उससे ये काम दिया। शेन टिंगबाई गुस्से में वानी से कहते हैं, तो फिर शाओयेनियन तुम्हारा काम कर लेगी और तुम उसका काम करो। वानी ये सुनकर हैरान होती है और कहती है, आप चाहते हो मैं इस फाइल करूं? जिस पर शेन टिंगबाई कहते हैं, मैंने तुम्हारे पापा से वादा किया है, मैं तुम्हें कंपनी से नहीं निकालूंगा, लेकिन मैंने ये वादा नहीं किया कि तुम क्या काम करोगी। वानी शेन टिंगबाई की बात सुनकर घबरा जाती है और ऑफिस से बाहर चली जाती है। अगले सीन में हम शेन टिंगबाई को देखते हैं जो वानी से कहते हैं कि शाओयेनियन को बता दो कि मैं उसके साथ पार्टी में जाऊंगा और इसलिए वो रेडी हो जाए। ये सुनकर वानी को गुस्सा आता है और वो शेन टिंगबाई से कहती है, आप मुझे छोड़कर एक काम वाली के साथ कैसे पार्टी में जा सकते हो? जिस पर शेन टिंगबाई गुस्से में उससे कहते हैं, तुम्हें जितना बोला जाए उतना किया करो। थोड़ी देर बाद वानी शाओयेनियन के पास जाकर उसे बताती है कि उसे अभी अभी पता चला है कि शेन टिंगबाई का कार एक्सीडेंट हुआ है और उनकी हालत बहुत ख़राब है और उनका फ़ोन भी बंद आ रहा है। शाओयेनियन ये सुनकर घबरा जाती है और कहती है, हमें पुलिस में शिकायत करनी चाहिए। जिस पर वानी कहती है, वो मैंने कर दी, लेकिन पुलिस ने वेट करने के लिए कहा है। शाओयेनियन वानी की बात सुनकर बहुत डर जाती है और शेन टिंगबाई को ढूंढने निकलती है।
थोड़ी देर बाद वानी तैयार होकर शेन टिंगबाई के ऑफिस जाती है। शेन टिंगबाई जब पूछते हैं शाओयेनियन कहाँ है, तो वानी कहती है मुझे नहीं पता शाओयेनियन कहाँ है, वो शाम को ऑफिस से चली गई थी। वानी शेन टिंगबाई को कहती है शाओयेनियन यहाँ नहीं है तो मैं आपके साथ पार्टी में चलती हूँ, जिस पर शेन टिंगबाई कहते हैं शाओयेनियन नहीं है इसका मतलब ये नहीं कि मैं सेक्रेटरी को लेकर जाऊँ। शेन टिंगबाई शाओयेनियन को ढूंढते हैं और परेशान होकर अपने असिस्टेंट को कहते हैं वो भी शाओयेनियन को ढूंढे। कुछ देर बाद हम शेन टिंगबाई के असिस्टेंट को देखते हैं जो शेन टिंगबाई को बताता है कि शाओयेनियन मिल गई है। शाओयेनियन जब शेन टिंगबाई के असिस्टेंट से पूछती है शेन टिंगबाई कहाँ है, उनका एक्सीडेंट हुआ था, क्या वो ठीक हैं? ये सब सुनकर शेन टिंगबाई के असिस्टेंट को कुछ समझ नहीं आता और वो कहता है शेन टिंगबाई को कुछ नहीं हुआ और उन्होंने मुझे आपको ढूंढने के लिए भेजा था। थोड़ी देर में वहाँ शेन टिंगबाई आते हैं। शाओयेनियन रोते हुए शेन टिंगबाई से कहती है तुम कहाँ थे, मैं कब से तुम्हें ढूंढ रही हूँ, तुम्हें पता है मैं कितनी परेशान हो गई थी। शेन टिंगबाई शाओयेनियन के फ़ोन में लोकेशन ऑन करते हैं और कहते हैं अब से तुम्हें पता होगा मैं कहाँ हूँ। थोड़ी देर में शाओयेनियन बेहोश हो जाती है और शेन टिंगबाई उसे अपने घर ले जाते हैं। अगली सुबह जब शाओयेनियन की नींद खुलती है तो शेन टिंगबाई उससे बताते हैं कि कमज़ोरी की वजह से वो कल रात को बेहोश हो गई थी। अगले सीन में हम शाओयेनियन को उसके घर पर उसकी मम्मी के साथ खाना खाते हुए देखते हैं, जहां शाओयेनियन अपनी मम्मी से पूछती है आपका शेन टिंगबाई के बारे में क्या ख्याल है, जिस पर उसकी मम्मी कहती है हम लोग दो अलग दुनिया के लोग हैं और ये इसलिए मैं शेन टिंगबाई के बारे में कुछ नहीं कह सकती। शाओयेनियन की मम्मी जब पूछती है तुम अचानक से शेन टिंगबाई के बारे में क्यों पूछ रही हो, तो शाओयेनियन कहती है मैं सोच रही थी शेन टिंगबाई अगर मेरा हस्बैंड होता तो कैसा होता। ये सुनकर शाओयेनियन की मम्मी हैरान हो जाती हैं और चेक करती हैं कहीं शाओयेनियन को बुखार तो नहीं है, और फिर शाओयेनियन से कहती हैं क्या तुम्हें बुखार है क्या मुझे, तो फिर तुम अजीब बातें क्यों कर रही हो। शाओयेनियन की मम्मी उसकी कोई बात पर विश्वास नहीं करती और उससे चुप कर देती हैं। अगले सीन में हम शाओयेनियन को देखते हैं जो शेन टिंगबाई से कहती है मेरी मम्मी को ऐसा लगता है तुम मेरे बॉयफ्रेंड कभी नहीं बन सकते, क्यों ना तुम मेरी मम्मी से मिलने चलो। जिस पर शेन टिंगबाई कहते हैं तुम्हारी मम्मी से मिलने के पहले मुझे उनके लिए कुछ गिफ्ट खरीदने चाहिए, जिस पर शाओयेनियन कहती है ऐसा क्यों, तो शेन टिंगबाई बताता है मैं पहली बार तुम्हारी मम्मी से मिलूंगा और वैसे भी मुझे तुम्हारी मम्मी से शादी की बात करनी है तो ये सही टाइम है। शाओयेनियन शेन टिंगबाई की बात सुनकर शर्मा जाती है। अगले सीन में हम शेन टिंगबाई और शाओयेनियन को कुछ बॉडीगार्ड्स के साथ लिफ्ट में देखते हैं, जहां शाओयेनियन वन से पूछती है क्या तुम श्योर हो कि तुम मेरी मम्मी से मिलना चाहते हो, जिस पर शेन टिंगबाई कहते हैं मुझे डर है तुम्हारी मम्मी को मैं पसंद आऊंगा या नहीं। शाओयेनियन कहती है मुझे लगता है तुमने बहुत सारा सामान लिया है, जिस पर शेन टिंगबाई कहते हैं शादी की बात करने के लिए इतना सामान कम है और वैसे भी मैं तुम्हारी मम्मी को जितने चाहें उतने गिफ्ट दे सकता हूँ।
शाओयेनियन शेन टिंगबाई का हाथ पकड़कर कहती है, मुझे लगता है चुपके मिलने में ज़्यादा मज़ा है। जिस पर शेन टिंगबाई कहते हैं, मेरी वाइफ जो भी कहती है सही होती है। अगले सीन में हम शाओयेनियन को देखते हैं जहां उसकी मम्मी पूछती है, तुम शेन टिंगबाई से कैसे मिली, तुम दोनों के बीच क्या चल रहा है। जिस पर शाओयेनियन बताती है कि हम दोनों रिलेशनशिप में हैं, लेकिन उसकी मम्मी को उस पर विश्वास नहीं होता। शाओयेनियन की मम्मी कहती है, तुम क्या कर रही हो, ऐसा नहीं हो सकता, और शायद शेन टिंगबाई सिर्फ तुम्हारे साथ टाइम पास कर रहा है और शायद कभी शादी नहीं करेगा। शाओयेनियन की मम्मी उससे मना करने की कोशिश करती है, लेकिन उसकी मम्मी को उस पर विश्वास नहीं होता और वो शाओयेनियन से कहती है, बेहतर होगा तुम शेन टिंगबाई से ब्रेकअप कर लो। शाओयेनियन कहती है, आप गलत समझ रही हो, शेन टिंगबाई वास्तव में करना चाहता है। ये सुनकर शाओयेनियन की मम्मी हैरान रह जाती है। कुछ देर में शाओयेनियन के घर पर शेन टिंगबाई, मैडम शेन और कुछ बॉडीगार्ड आते हैं और शाओयेनियन की मम्मी उन्हें देखकर हैरान रह जाती है। मैडम शेन शाओयेनियन की मम्मी से कहती है, मैं यहाँ शेन टिंगबाई और शाओयेनियन की शादी की बात करने आई हूँ। मुझे लगता है हमें दोनों बच्चों की शादी कर देनी चाहिए और वैसे भी ये दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं। शेन टिंगबाई शाओयेनियन की मम्मी से कहते हैं, शाओयेनियन ने मुझे बताया कि आपको पेंटिंग पसंद है और इसलिए मैं आपके लिए ये पेंटिंग लेकर आया हूँ। शेन टिंगबाई फिर डूरा बैग खोलता है और कहता है, मेरे नाम पर जो भी प्रॉपर्टी और कार्स थीं वो मैंने शाओयेनियन के नाम कर दी हैं। मैं उम्मीद करता हूँ आप हमारी शादी के लिए मान जाएंगी। ये सब देखकर शाओयेनियन की मम्मी अनकंफर्टेबल हो जाती हैं। वहीं दूसरी तरफ शाओयेनियन मस्ती में शेन टिंगबाई से कहती है, तुमने सब मुझे दे दिया क्योंकि तुम मुझे डर नहीं है ये लेकर भाग जाओगी। लेकिन शाओयेनियन की मम्मी उसे चुप कर देती हैं। शेन टिंगबाई कहता है, मुझे डर नहीं है तुम भाग जाओगी, बस अगर तुम भागोगी तो मुझे साथ ले जाना। अगले सीन में हम शाओयेनियन और उसकी दोस्त को साथ में बात करते देखते हैं, जहां शाओयेनियन की दोस्त कहती है, कुछ दिनों पहले ये शंघाई ने उसे कॉल किया था और वो तुम्हारे बारे में पूछ रहा था। शाओयेनियन की दोस्त उसे बताती है कि ये शंघाई की फैमिली बर्बाद हो गई है और फेई ने भी उसे छोड़ दिया है। शाओयेनियन और उसकी दोस्त कुछ देर इसी तरह बात करते हैं। अगले सीन में हम शाओयेनियन को देखते हैं जो अपने घर से बाहर जाती है और ये शंघाई से पूछती है, तुमने मुझे यहाँ क्यों बुलाया है। जिस पर ये शंघाई कहता है, मुझे माफ़ कर दो। ये शंघाई बार बार शाओयेनियन से माफ़ी मांगता है और उससे वापस रिलेशनशिप में आने के लिए कहता है, लेकिन शाओयेनियन उसे चिल्लाने लगता है और बताती है कि मेरी शादी हो चुकी है। लेकिन ये शंघाई उसकी बातों का विश्वास नहीं करता और उसका हाथ पकड़कर उसे चिल्लाने लगता है और कहता है, मैं तुम पर विश्वास नहीं कर रहा। शाओयेनियन शेन टिंगबाई को कॉल करती है और स्पीकर पर उससे बात करती है और फिर फ़ोन कट करने के बाद ये शंघाई से कहती है, हो गया तुम पर विश्वास। लेकिन ये सब होने के बाद भी ये शंघाई उसकी कोई बात पर विश्वास नहीं करता और उसे चिल्लाता है और उसका हाथ बिना ही छोड़ता है। थोड़ी ही देर में वहाँ शेन टिंगबाई आता है और ये शंघाई को धक्का देकर गिरा देता है। ये शंघाई शेन टिंगबाई को देखकर हैरान रह जाता है। शेन टिंगबाई ये शंघाई से कहता है, तुम मेरी पत्नी को हाथ क्यों लगा रहे हो? आज के बाद तुम मेरी पत्नी के पास आओगे तो तुम्हारा हाल बहुत बुरा होगा।
शाओये नियन शेन टिंगबाई का हाथ पकड़कर ये शंघाई से कहती है, ये मेरा पति है और बेहतर होगा तुम बार बार मुझे परेशान न करो। मुझे उम्मीद है अब तुम मेरी शादी पर भरोसा करोगे। ये सुनकर शेन टिंगबाई बहुत खुश होता है और प्यार से शाओये नियन की तरफ देखता है और हमारी कहानी यहीं पर ख़त्म हो जाती है।